अब नेक्स जो हमारे पास एक्जमपल आ रही है उसमें यह कहरा है कि आपके पास जो smallest molecule is the diatomic hydrogen with bond length is 0.0000000007 4 meter आती है कहता है इस answer को आपने किस में लिखने है standard form में लिखने है तो यह बहुत ही easy है आपके पास अब आपने करना किया है यहां पर सबसे पर लिखना है bond length तो bond length आपके पास क्या रही है bond length सबसे पहले आपने इसको लिखा इसके बाद 0.007 4 meter अब पहला point आपके जैन में होना चाहिए scientific notation का कि पहला point आप पास यह कह रहा था कि आपने इस point को कहां पे shift करना है first non zero digit तो यहां पे देखा जाए first non zero digit तो हमारे पास यह 7 आता है फिर second non zero digit 4 तो हमने हमें first non zero digit के बाद लगाना है तो मेरे पास क्या आ जाएगा 7.4 यही point को मैंने first non zero digit के बाद लगा दिया अब देखें यहां से मैं move करके इधर किया और आप कल्भी मैंने कहा था आपके को यही कि जब भी हम right side की तरफ move करते है ठीक है right side की तरफ यहां से इस side पे ठीक है आप यह पास power क्या हो जाएगी negative हो जाएगी तो यहां पर देखें यहां पर one two three four five six seven eight nine ten और 11 तो आपने 11 digit move किया तो आप into 10 power minus 11 यहां यहां राइट side की तरफ आपने move किया तो आप यह पास power में क्या आ जाएगा negative आ जाएगा तो आपके पास standard form में आपके बांड लें seven point four into ten power minus 11 meter हो जाएगी अब यहां पर बात की जाए तो मेंटी सा आपके पास क्या आ जाएगा seven आ जाएगा और आपके पास exponent जो है वो आपके पास 11 आ जाएगा और यहां पर आप इसको minus 11 भी लिख सकते है अब next example की बात करें तो क कहता है कि adult house fly is having a mass of only 0.0000214 kg ठीक है आपके पास यह आ रहा है और आ कहता है कि आपने इसको scientific notation में convert करना है scientific notation में सबसे पहले आपने लिखना है कि आपके पास mass क्या है तो mass आपके पास जो आ रहा है वो almost 0.0000214 kg अब scientific notation का पहला rule तो आपको पता है कि आपने यह जो decimal point है इसको हमेशा first non zero digit के बाद प्लेस करना है तो आपने directly इसको move करके यहां पे प्लेस कर दिया देखा जाए तो यहां पे हमारे पास 3 non zero digit थे ना लेकिन हमने क्या करना है प्लेस करना है तो first non zero digit हमारे पास यह वाला आ रहा है तो हमारे पास क्या जाएगा two point one four and two ten आप देखें तो हमारे पास यह scientific notation है अब 10 की power हमारे पास क्या होगे basically हमने यहां से right की तरफ move किया और जब भी हम right की तरफ move करेंगे तो हमारे पास power क्या आ जाएगी negative आ जाएगी तो जब power हमारे पास negative आएगी तो हम यह देखेंगे कितनी negative है अब देखें पावर हमें पता है negative है अब देखेंगे कितने digit हमने यहां से इधर move किया यहां से 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है तो हमने 5 digit यहां से move किया तो हमारे पास जो mass आजाएगा वो almost 2.14 into 10 power minus 5 kg आजाएगा अब यहां पर मैंटीसा की बात की जाए तो मैंटीसा हमारे पास 2 आएगा ठीक है और exponent की बात की जाए जिसको हमने इंसे represent किया था general form में तो यह हमारे पास minus 5 या आप इसको आजा 5 भी लिख सकते हैं